इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Krisclav 625 Tablet एक पेनिसिलिन प्रकार की एंटीबायोटिक है जो आपके शरीर को बैक्टीरिया के कारण होने वाले संक्रमणों से लड़ने में मदद करती है। इसका इस्तेमाल फेफड़ों यानी कि जैसे न्यूमोनिया, कान, नेजल साइनस, मूत्र मार्ग, त्वचा और मुलायम ऊतक के इन्फेक्शन के इलाज के लिए किया जाता है। यह दवा सर्दी जुकाम जैसे वायरल इन्फेक्शन के लिए काम नहीं करेगी। Krisclav 625 Tablet को पेट खराब होने की संभावना को कम करने के लिए भोजन के साथ लेना सबसे अच्छा है। डॉक्टर द्वारा निर्धारित शेड्यूल के अनुसार आपको नियमित रूप से समान अंतराल पर इसे लेना चाहिए। इसे रोज एक ही समय पर लेने से आपको इसे लेना याद रहेगा। Dose इस बात पर निर्भर करेगी कि आप इसे किस लिए ले रहे हैं, लेकिन आपको अपने डॉक्टर द्वारा बताए गए अनुसार इस एंटीबायोटिक का कोर्स हमेशा पूरा करना चाहिए। जब तक आप पूरा न कर लें तब तक इसे लेना बंद न करें, भले ही आपको बेहतर महसूस होने लगा हो। अगर आप इसे समय से पहले लेना बंद करते हैं तो कुछ बैक्टीरिया जीवित रह सकते हैं और इन्फेक्शन वापस आ सकता है या बिगड़ सकता है। इस दवा के सबसे आम साइड इफ़ेक्ट में उल्टी, मिचली आना और डायरिया यानी कि दस्त शामिल हैं। ये आमतौर पर हल्का होते हैं, लेकिन अगर वे आपको परेशान करते हैं या होती है या नहीं जाएंगे तो अपने डॉक्टर को बताएं। यदि आपको किसी एंटीबायोटिक से एलर्जी है या किडनी या लिवर की कोई समस्या है तो इसे लेने से पहले अपने डॉक्टर को इस बारे में बताएं। आपको अपनी हेल्थ केयर टीम को उन सभी अन्य दवाओं के बारे में बताना चाहिए जो आप ले रहे हैं, क्योंकि क्योंकि इस दवा से उनका असर प्रभावित हो सकता है या वे इसके असर को प्रभावित कर सकती हैं। डॉक्टर की सलाह अनुसार आमतौर पर इस दवा का इस्तेमाल गर्भावस्था और स्तनपान के दौरान करना सुरक्षित माना जाता है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।